वेल्कम गाईज on the next lecture of the soil mechanics तो आपने आगला बे lecture माँ soil mechanics ना महत्व पूण चेप्टर एव बीयरिंग केपेसिटी अन शेलो फाउंडेशन नी चर्चा करी रहा था तो आदनो वीडियो पन एनेज सबंदित छे के त्या थी आपने आगडवदिये जी टोपिक थी आपने चर् ब्रेक करियाती तो अपने आगडवदिये बीयरिंग केपेसिटी अन शेलो फाउंडेशन मां तो हवे पच्छी नो टोपिक आवे चे मेथड्स टू डीटर्माइन द बीयरिंग केपेसिटी वह यां लखाई मेथड्स टू डीटर्माइन बीयरिंग केपेसिटी तो गणी बदी मेथडों छे आपनी पासे तो सर्वात करी आपने एनालीटिकल मेथड त्रण मेथड छे टोटल आपनी पासे एनालीटिकल मेथड बीजी मेथड नी चल्चा करिये तो छे बेज अन्द कोडल प्रोवीजन वरोबर छे तो आँ मेथड छे कोडल प्रोवीजन उपर आधारी छे कोडल प्रोवीजन पर्थी आपने बीरिंग केपेसिटी फाइंड करसू अन्ने 3G महत्व पूण मेथड छे फिल्ड मेथड बरोबर छे 3G महत्व पूण मेथड छे यहने आपने कैसू फिल्ड मेथड तो टोपिक नो ओवर्यू छे के मेथड टू डिटर्मायन तब बीरिंग केपेसिटी आपने गणा बता नियुमेरिकल सोल करिया आसे अन्ने यह मां बीरिंग केपेसिटी आपने फाइंड करता था परन्तु यी बीरिंग केपेसिटी फाइंड करवा माटे कई-कई मेथड्स होई सके यी जानवू जरूरी छे तो पेलों आपने कई सके एनालीटिकल मेथड्स सेकंड वन इजा बेज़न इंडियन स्टांडर कोड्स बरोबर छे अन्ने 3G मेथड छे के वे फिल्ड मेथड बरोबर तो अवे आपने एनालीटिकल मेथड्स पर चर्चा करिये सरू करिया आपने एनालीटिकल मेथड्स एनालीटिकल मेथड माँ आपने जोए तो इस मेथड्स आर बेस्ड ओन दे सोईल एन फाउंडेशन प्रोपर्टिस सोयल नी सू प्रोपटीस छे फाउंडेशन नी सू प्रोपटी छे परोबर आ मेथड स्पेशली एनी उपर आधारीच छे अने एनालिटिकल मेथड पाण थ्री ग्रूप मा आपने डिवाइड करसू एनालिटिकल मेथड ने पण आपने त्री ग्रूपस मां डिवाइड करवाना छे आ एक वस्तों आप ये समझ भी जोई है अने जेवी रिते आपने बियरिंग केपेसिती फाइंड करवा माटे इने आपने त्रण अलग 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 ग्रूप मां डिवाइड कर रही तो उमेटम नहीं वाध कर रही अनालिटीकल म यह थर ने पन आपने त्रण ग्रूप मा डिवाइड कर सू तो कही कही रीते तो आगू आया लखीज के बेज़ डॉन दर थीरी ओफ इलास्टी सिटी प्यलू आया लखवानों प्रहत्न करीज बेज़ ओन दर थीरी ओफ इलास्टी सिटी and second one is based on classification of earth pressure theories based on classification of earth pressure theory and third one is based on plastic theories के त्रिजी छे आपने कैसू plastic theory पर आधारित based on plastic theory तो पेली आपने बात केरी analytical method मां based on theory of elasticity second one is based on classification on the earth pressure theories and third one is based on plastic theories तो आपने step by step के इलास्टी सिटी थीरी मां सुसु आउसे बरोबर छे त्यार बाद earth pressure theories मां कई-कई methods आउसे कई-कई theories आउसे त्यार बाद plastic theories मां कई-कई theories आउसे यह आपने जोवानों प्रहतना करिये तो अहीं जी मैं लेखू तू के analytical method नूँ पेल्लू जी classification अतू based on theory of elasticity यह मां हूँ बात करें तो पेली method आउसे के sletures method बरोबर आ सेना उपर आधारित छे तो के based on theory of elasticity based on theory of elasticity elasticity उपर आधारित छे गणिवार एक्जाम मां आवी रीते पन question पूछी सके के बैस लेचर method छे यह bearing capacity find करवा माटे उप्योगी छे तो यह कोनी उपर आधारित छे बरोबर छे शुव यह earth pressure theory छे शुव यह plastic theory छे option c आपे लो elasticity साथे connected छे अथवा elastic theory छे अने option d all of the above आपे लो होई तो sleture method ए elasticity साथे संकड़ाए ली छे बरोबर अने हुँ कईस के आ sleture method ए elasticity अने बोसीनेस्क stress distribution साथे पन संकड़ाए ली छे हुआ यह लखवानों प्रेत्न करीज के sleture method छे ए elasticity तो खरू अने तमें add करी सको के बीजु कोनी साथे related सबंद धरावे छे तो के बोसीनेस्क stress distribution साथे सबंद धरावे छे यहनी उपर आधारीच छे बोसीनेस्क stress distribution पर आधारीच छे बरोबर अने अने हुँ एक बहु महत्व पूण वाद कैस के elastic settlement of the soil directly underneath perfectly elastic bearing slab is given by तो elastic settlement नी वाद थाती ती आपने खबर छे के elastic settlement आजी sleture method प्रमाणे सुथा से तोगो अनि पहला जे रहे आपने मने याद न थी के मैं तमने कराव यूतू के नई परन्तु consolidation जे रहे आपने study करता था त्यारे अवे पछीनी जी formula लखवानों छू यी formula नी त्यां discussion करी याती सरवात नुजी settlement होई यह प्राइमरी settlement तो मने फाइनल याद न थी परन्तु यी वक्ते आप formula नी चर्चा करीती हूँ है या लखवानों प्रहत्न करीज के इन्टु क्यू इन्टु अंडरूट ओफ ए वन माइनस म्यू स्क्वेर डिवाइड बाइ ए इटले बिजीरी ते जोंकाओ के settlement यी डिरेक्ली प्रपोजनल तो अंडरूट ओफ ए अन्ने ये यासू था से एरिया ओफ दबीरिंग स्लेब वरोबर परन्तु यी बीरिंग कर Navalny घ्राइड हो जोई यी पर्फेक्टली एलाष्टीख हो जोई कि वह वह जी पर्फेक्टली एलाष्टीख हो जोई कान्यक हो तमने ख्याल जहे आज इस लेजर्स मेथड आपने जी स्टडी करी रहा छी ये इकोना माटे छे तो के इलाश्टी सीटी साते संक्रा आये ली छे जह पन बोडी लेए ये ये येनू सेटलमेंट आपने विचारता होए तो इट सुट बी परफेक्टली इलाश्टीक अधर्वाइस दिस मेथड वी के अलग अलग शेप तो नो होआ जोई परन्तु सिमिलर शेप होआ जोई आने आने जो आपने बिजीरी ते लखू होए तो तो S1 by S2 divided by is equals to under root of A1 divided by under root of A2 लखी सकाए अने खरे खरें काओ के भई A1 सो होई तो के different size परन्तु सिमिलर शेप हो जोई अने बिजो bearing area होई A1 तो के बिजो bearing area A2 तो के बिजो bearing area परन्तु point to be noted के different size होई तो चाल से सपोज के एक area नी size छे 5 by 3 आने बिजो छे 10 by 3 परन्तु चाल से परन्तु शिमिलर शेप मां होऊ जोई यहनों shape similar हो जोई बरोबर छे आएक वस्तु मगज मां उतारवानी छे अने क्यारे पंड slature's method सामे आवे तो आपड़े जी points यहाद राखवाना छे इस सूट बी perfectly elastic बोसी ने इसके stress distribution साथे connected छे बरोबर छे आने जी आपड़े bearing slave लईये इपन perfectly elastic हो जोई अने जी settlement छे डिरेकली प्रपोजनल टू अंडर रूट ओफ इट्स बीरिंग एरिया तो आपड़े चर्चा करी रहा छे यह यहाद पेलो जी pressure theories आपड़ी पांसे classical earth pressure theories छे यहनी अधारित बीरिंग केपेसिटी कई रीते फाइंड करी सका है यहना analytical रीते यह जोवाना छे यह सेकंड वन इस बेस्ट ओन क्लासिकल अर्थ प्रेशर थियोरी बेस्ट ओन classical अर्थ प्रेशर थियोरी तो हुँ आमा लखाई जी पेली आपने ख्याल छे classical अर्थ प्रेशर थियोरी के Rankine's theory रेंकाइन्स थियोरी रेंकाइन्स थियोरी और सेकंड वन हुआ इसके पुकर्स थियोरी पुकर्स थियोरी एंड थर्ड वन इज बेल्स थियोरी अवे तमने एक वस्तों आई थी ख्याल असे के Rankine's theory सरवात मा cohesive less soul माटे उप्योगी हती तियार बाद Rankine's theory तमने ख्याल असे के cohesive and non cohesive बनने माटे उप्योगी बनी अने तो आजी correction अपडेशन कोने कईरू तो के बेल्स नामना जी scientist आवियाता विगनानी कावियाता येने Rankine's theory माँ थोड़क फिरफार करीने अपने खबर छे के Rankine's theory ने cohesive soil माटे प्योगी बनाई वी येला हूँ है कैस के Rankine's theory फक्त नोन cohesive माटे वप्रा तिती अनने जैरे बेल्स थियरी येला के Rankine's नो अपडेशन इकोना माटे वप्रावा मन्डियू तो के C5 soil माटे पणा वप्रा यानने पोकर्स थियरी आपने कईसु फक्त ने फक्त फाइव सोईल माटे उप्योगी बने तो अवे यां Rankine's theory ने आपने समझवानों प्रेतना कर सू Rankine's theory समझ भी डिफिकल्ट नथी आपने येना विसे ख्यालत छे के Rankine's theory कई रिते आपने एपलाई करिये छिए तो अई थी जो बात करू Rankine's theory अपने खबर छे ओरिजंटल जी स्ट्रेस फाइंड करवा माटे आपने आमने सा सू करता होई सू करता होई तो के के टाइम्स के ओफ पी एपलोसुछ है passive Earth pressure बारो बर यैनो coefficient इन्टू Sigma v बारो बर आपने ख्याल छे आपने यह सुदे आपने ख्याल छे हवे हुआ यह लखए कि Sigma h बारो बार होरिजंटल जी प्रेशर छे इक के एक्स्प्रेशन लेखु छे यी कोई बोडी पेसिव स्टेट मां होई त्यारे खबर छा एक्स्प्रेशन वप राए और सवतु महत्व पूण वात के पेसिव स्टेट मां मेजर होई के वर्टिकल होई विछारों पेसिव स्टेट मां कोण होई तो cervical होरिजन्टल जी स्ट्РЕस हसे मैजर हसे और माइनोर के वाई तो वर्टिकल ट्रेस इए माइनोर श्ट्रेस आसे जियर आपने एक्टिवनी बात करता होय जियर वर्टिकल स्ट्रेस जियर wizard होय और वरिजंटल स्ट्रेzone ए मायनोर होई बरोबर छे तो आ वर्ट सा आपने ध्यान राखवा जरूरी छे अने यहां में वाद केरी ज्यारे आपने रेंकाइंस थियरी ने समत्ता होए त्यारे आ प्रकार नू फुटिंग विचारिये अने यहां क्यू जेतलू अल्टिमेट लोड छे बरोबर तो यहां आपने बे एलिमेंट ने कंसीडर केरा छे एलिमेंट नंबर वन एल एलिमेंट नंबर टू तो एलिमेंट नंबर वन सुझे पोते एक्टिव स्टेट मां आसे अने एलिमेंट नंबर टू पोते पेसिव स्टेट मां आसे बरोबर तो आपने एक्टिव स्टेट नी वात करि सेकिए आप ईल्टिमेट बियरिंग केपेसिटीज एक लुसे कियूanno मीकरी आटाव्यो si सीग्मा एच डिवाइड बाइ क्ये था से अन्य धूड़ू क्यावस्तित लखू toky love कें नू इनवर्स था से केृपी था से यां सीग्मा एच था से बरोबर सहे अन्य अवे जार रहे हैं हमारे सीग्मा एच निवाद करवी हूई तotedार मैं उपर लखू तो सीग्मा shimmer गामा डी एफ लख्यूतू मेंन्या सीग्पाध एच इज़ कुलेच टूपध लख्यूतू मेंन्या सीग्मा एच सीग्मा इच्पाध निजगता एंवी लखिणाखू क्या आपको तों एया वात करूथ क्षित अधे एंधन एंवास साइन फाइफ डी वाइट ब्याइट य नो वर्ग था से केपी इंटू गामा डीएव वरोबर छे अजी जो आपने थोड़ू का आगड़ वत्वू होई के एक्चुले आपने यहां फाइंड सू करवा मागिये जी यहां आपने फाइंड सू करवा मागता होई के आजी ultimate bearing capacity rankine method माटे आपने फाइंड करवा मागता होई वरोबर छे अनने यहां केपी नो वर्ग छे तो केपी ने जो आपने थोड़ू काजी व्यवस्तित लखू होई के वाई के केपी ने कही रीते लखाए तो तमने खबर से 10 स्क्वेर 45 डिग्री प्लस 5 बाइटू आप आएक वस्तों आपने यहां ध्यान राखवानी हमें सार रहती होई छे हवे आजी rankine's theory जोई एमाँ आपने खबर छे 2 elements consider कहीरा एक elements तो beneath the footing बारोबर इपन केटली bearing capacity जेटलू जो रजिश्ट करी सकसे अनने बीजू जी element हातू यह जश्ट नेर द फुटिंग बारोबर तो बेनित द फुटिंग हासे एक्टिव स्टेट माँ ओवियसली हासे अनने जश्ट नियर द फुटिंग जी element 2 हासे पैसिव स्टेट माँ हासे बरोबर छे अनने तो इप्रमाणे अपने एक्सप्रेशन गोठो ता गया तो आपने at the end ultimate bearing capacity is equals to coefficient of passive earth pressure square into gamma df आपने मेडू परता हो ये तो सू वापरता हो ये के भैए क्यू ना छेद माँ गामा इंटू kp नो स्क्वेर अपने आवो एक्सप्रेशन वापरता हो ये तमने याद आई से आनने अजी थोड़क मोडिफाइड करीने लखो तो याँ गामा तो रेसेज क्यू बाइ गामा इंटू k nू स अवे कदाज तमने यादाई होई जे ओविएसली वनोपन केपी इस एक्वलस टु के ए इनवर्स ओफ पेसीव अर्थ प्रेशर कोफिशंट इस एक्वलस टु एक्टिव अर्थ प्रेशर कोफिशंट अवे आजी मेथड्स निया आपने चर्चा केरी यहनी लीमिटेशन जी मेथटिव इनी लीमिटेशनस नहीं हो चर्चा करों के थेए एकजाम मां कुछेंस पुछाता होई के रैंक्पाइंस मेथड के बिरिंग केपेसीटी मांटे वप्राइए चे याँनी कईक ने कईक लीमिटेशनस तो जरूर है से तो हुन ही आई केवा मागू के लिमिटेशन्स नी वाद करिये आजी अपने एक्स्प्रेशन आ थियरी नी वाद करिये यहाँ साइज अने शेप अफ द फुटिंग यहाँ कोई असर नथी कोणी उपर तो कि अल्टिमेट बीयरिंग केपेसिटी उपर तमें जोयुँँचे आएक्स्प्रेशन एड़ एंड फाइड केईरू एमा कई बीयरिंग एमा जी फुटिंग नो एरिया पन आपने कंसीडर नथी केईरो एमा फुटिंग नो शेप सर्क्यूलर छे रेक्टेंगूलर छे ट्रेपेजोईडल छे क्यों छे इड़ एड़ एड़ यहाँ नथी चे अपने आ बदा फेक्टर ने जोयाज नथी, एनी इफेक्ट ने जोयद नथी, अने यी एक्जेकली शाच्चू नथी, बरोबर, एडे एडे न जी रिजल्ट मडे यी एक्जेकली साच्चू नहोई, कारण के आपने खबर चे बीरिंग केपेसिटी, इ एरियां, फुटिंग ना एरियां उपर आधारीत ह बरोबर अने bearing capacity ए फुटिंग ना शेप पर आधारीत होया ज बरोबर छे परन्तो आमा आपने Rankine's theory to find the bearing capacity आने analytical method एने आपने आमा shape of the area and size of the area we have not considered ओके इस theory is not applicable for sea soil and sea fire soil में ओ पेले तम ने कही दी दो तो के आ method छे इफक्त ने फक्त non cohesive soil माटेज उप्योगीच बन से आएनी limitations छे अवे जैरे analytical method ने आपने वाद करता था एमा classical earth pressure theory ना classification कही रहा है तो Rankine हतू बिजू pokers हतू ने तरी जू bell हतू तो आवे आपने second one मा जाईए के pokers pokers method आवे आ pokers method मां आपने जो जाता होए तो ही Rankine's method थी कई रिते अलग छे बरोबर छे तो हूं काओ के pokers theory is only applicable to sand it means non cohesive soil अने non cohesive soil माँ पन एने एम की दू के sand smartest pokers theory applicable छे बरोबर छे in this theory the equation has been developed based on Rankine's earth pressure theory आ मेथड प्रमाने पन जी equation अपने develop कैरू छे यी same equation छे जो हूं तमने काओ 10 rest to 4 वह अपने क्या छे फरक छे ना failure plan मा यहनू failure plan छे के जी footing हसे अने कदा च ultimate bearing capacity करता वदारे जे अरे load apply थही जातो हसे अने जी failure था तू हसे यी failure assumed as a broken lines which are symmetrical about the center of the footing बरोबर छे फुटिंग नी बनने बाजू symmetrical छे यी बनने बाजू जी आये नजन नाखवानी छे पोकर्स मेथर्ड रेंकाइन्स मेथर्ड करता कई रीते differentiate करे छे तो दिस इस दो important के जी आ तमें broken line जुओ छो center आपने विचारिये के center नी बनने बाजू ब्रोकन line symmetrical छे तो this is the importance मरोबर छे कई रीते differentiate करे छे अवे आपने जाने 3G method के analytical method ने आपने जारे वाद करता ता analytical method माँ पड़ कई method तो के based on classical earth pressure theory अने मा 3G classical earth pressure theory छे तो के Bales theory यी 3G classical earth pressure theory छे अने यी theory में तमने वाद करीती यी कोने उपर आधारी छे आधारी तो बरोबर पण कई-कई soil माटे एपलिकेबल छे C soil माटे पण एपलिकेबल छे अने C5 soil माटे पण एपलिकेबल छे अने सवथी महत्प पूर्ण बाब के याद एटलू राखिलियों याद एटलू राखिलियों के आजी theory छे येमा influence value नी वात करवामा आवे छे कोनी वात करवामा आवे छे influence value नी वात करवामा आवी रही छे अने मूं वात करता हो तो के influence जी value छे यही आमा बेल्स मेथड माँ उप्योगी बन से influence value ने आपने याँ समझ उपर से बेल्स मेथड माँ तो जी ultimate bearing capacity जी fine था से यह मा influence value नी येटले के येन फाइन ओ रोल छे आने influence value ने आपने बिजीरी ते define करूँ ओए तो यी बिजू काई ना थी influence value is equals to kp यह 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 जी पेसिव अर्थ प्रेशन नो coefficient छे येने जेने यह influence value तरीके define करेलू छे यह यह सव थे आपने महत्वपूण वस्तू छे ध्यान मा राकू पड़ से यह MCQ पड़ यह पूछी सके तो influence value नी वात करू तो यहनी value सु था से obviously 10 ना स्वरूप मा लखिये तो 10 square 45 degree plus 5 by 2 आ influence factor नी जी value था से बरोबर छे यहने limitations same छे क्या आ limitations हुचे यहनी limitations नी वात करता होए के footing छे यह अपने smooth consider कहीरू छे बरंतु आपने जानता होए के footing obviously smooth होता नथी footing हम्मेसर rough होई छे बरोबर छे यह वात करीदे smooth word यह लखवानों प्रेतन करे के footing bills theory यह bills नामना scientist है smooth विचायरू तू अने आपने खबर छे के थोड़ा का अपने earth pressure theories तरफ जाए के columns theory आवी हती यह माँ एने आजी limitations छे यह दूर करी हती अने त्या smooth किवाई के footing smooth surface ने यह रफ आपने विचायरी ती बरोबर छे column से अने बिजी एक वस्तु काव जी जी rankines theory pokers theory अने त्यार बात बेल्स theory माँ same limitations के size of the footing is not accounted these things we have to remember size of the footing is not accounted बरोबर छे आएक वस्तु अपने ध्यान मा राखवी पड़ से बरोबर एज़ लिमिटेशन्स आएक वस्तु छे महत्व पून हवे अपने आगड जहिए तो रीजी बात हती based on the plastic theories बरोबर छे हुआ लखवानों प्रेत्न करें के अपने बात करता था bearing capacity find करवा माटे analytical method नी बात करी यह मा अपने त्रोन अलग अलग ग्रूप मा divisions करी हुआ प्यलोग ग्रूप अतु elasticity यह मा slature method नी बात करी second group विल अतु इसू अतु classical earth pressure theory we discussed about the first one is rankine second one is pokers and third one is a bell and bell's theory is the updation of the rankine and pokers theory is the updation of the rankine and third one is a based on the plastic theories plasticity उपर आधारी छे तुमाँ यह लखाई के plastic theory उपर आधारी था छे बरूबर third one अने यह मा जी पेली method नी आपने चर्चा करवाना छी यह felonious method थानी बदी method छे पान तु line crumb by crumb आपने चर्चा करता जाहिए felonious method सब्द महत्वनों छे आमाथी जी पूछा से यह आपने चर्चा करवाना छी यह पेली एक वस्तु पड़ी एक खबर पड़ी गई के यह MC क्यों आई थी पूछो वोई तसु पूछे के यह felonious method छे यह कई प्रकार नी method छे elastic theory प्रकार नी method छे plastic theory प्रकार नी method छे classical earth pressure theory छे के नहीं तो आपने सु जवाब मां लखिये के obviously plastic theory उपर आधारीत छे अने जो plastic theory उपर आधारीत हसे मित्रो तो एक वस्तु महत्व पूर्ण ध्यान मां राखवा जेवी छे cohesive factor तो हसे जदिया फरितिवा सब्दने फरितिवा मारा statement ने दोहरावानों प्रेतन करे के felonious method नी जरे आपने वाद करता होई always इप्लास्टिक theory उपर आधारीत छे अथ्वा plastic theory मां जेपण कई method आवसे इबदी method cohesiveness उपर आधारीत हसे एनु कारण के जो cohesive soil हसे तोज ए पोते plasticity धरावती हसे बरोबर छे cohesive soil हसे तोज पोते प्लास्टिक theory धरावती हसे यह उबनी सके के घणी बदी theory हवे आपने जयरे चर्चा कर सूँ इस C प्रकार नी soil होई तोज एप्लाई थाई सके घणी theory C5 soil होई तो एप्लाई थाई सके परन्तु प्लास्टिक theory मां आपने फक्त फाई सोईल फक्त जी आपनी भाई सपोज के फाई सोईल होई एनी ultimate bearing capacity find करवानी होई तो फक्त आपने प्लास्टिक theory नो उप्योग ना करे सके बरोबर का तो जरूरी चे C5 soil होई का तो C होई बरोबर छे तो एक वस्तों या ध्या को है जिल सोईल यहां काईस के C5 soil नी भात करतो ना थी तो आज सेकंड MC क्यों होई थे निकड़ी सके बरोबर छे अने एक बिजो महत्व पून MC क्यों ultimate bearing capacity is a by the felonious method आपने सु आपी सके is equals to 5.5 times the C बरोबर छे यहां फरी थी काईस के ultimate bearing capacity by the felonious method प्रमाने एनु एक्स्प्र आपनू होई expression कही रीते आवियू it doesn't matter बरोबर तो इक्सप्रेशन होई 5.5 times the cohesion बरोबर छे आएक वस्तु आपने याद राखी लए औने बिजी एक वस्तु के felonious method प्रमाने जी failure था से बरोबर छे फेलियर ओफ दा जी soil नूजी failure हसे बरोबर छे यी arc of the circle प्रकार है हसे आर्क of the circle प्रमाने हसे जो आये हूँ एक महत्व पून MC क्यों आई थी निकड़तों होई आर्क of circle प्रमाने येनू failure था से बिजी एक वस्तु आर्क of circle प्रमाने येनू failure थाई औने आप फेलियर जन्रल शियर फेलियर असे के लोकल शियर फेलियर ही कई रीते खबर पड़े ही एक सव थी महत्व पून वात रिये तो my dear friend consider के बे याद जन्रल शियर फेलियर असे तो मैं याद करो मारा पाछण ना जी बे में बे वीडियो सानी उपर बनाए वाता इमा में कितू तू के जन्रल शियर फेलियर इस्टीफ सोईल का तो medium to dense प्रकार्नी सोईल मा वपरा से तो आज या cohesive soil होई ये तमारा मत प्रमाने सू होई ये dense sand हसे का तो stiff soil हसे cohesive soil हसे dense sand हसे का तो dense sand प्रकार्नी हसे dense हसे का तो stiff soil हसे बरोबर छे ये एक आवस्तू याद राखवानी छे के जन्रल शियर फेलियर अन्यावे तेरे आपने आगण वधिये तेरे बीजी एक महत्व पूर्ण वस्तू के तरजांगी थियरी से नी आपने वात करवाना ची ये तेरे आपने जी वात करी रहे याँची प्लास्टिक थियरी में तमने जनाव्यू जी एक्जाम मा पूछाई सके अन्य त्यार बाद तरजांगी मेथड महत्व पूर्ण मेथड तरजांगी मेथड थी जी आपड़े अब जी बदा एक्जामपल सोल करता हो इस सोल करिये ची बरो बरते थी वो ये लखवानों प्रहतन करें सेकंड वन इस दा तरजांगी थियरी बरो बर तो आ तरजांगी थियरी विससे मारे थोड़ू केवू होई तो प्रणडटल मेथड छे येनू आ एक्स्टेंशन छे बहुत सरस्वस्थ तुमाया कई सकूँ एक्स्टेंशन औफ दा प्रंडड़्य मेथड एक्स्टेंशन ओफ दे प्रंडड़्य मेथड बरो बर थे अनने तरजांगी ये considered the base of the footing to be rough whereas Prandatal considered it smooth तरजांगी ये सु consider कही रूतो के base of the footing rough जारे Prandatal smooth consider कही रूतो एटला माटे आपने कही सकिये के तरजांगी is extension of the Prandatal method बरबर एका वस्तु आपने या ध्यानमा राखी सकिये और भी ये एक वस्तु हूं काओ के तरजांगी ये तरजांगी इस Prandatal ने रिलेटिवली बरोबर बनने ने आपने रिलेटिवली एक विजानी साथे जोड़ी सकिये अने अवे ultimate bearing capacity आपने खबर अच्छे के वे तरजांगी थियरी प्रमाणे जो ultimate bearing capacity आपने जी मेडव होई तो इकई रिते मेडवी सकिये तेनू एक्स्प्रेशन स्ट्रीफ फुटिंग माटे आपने सव जानता हासू स्ट्रीफ फुटिंग माटे आपने सव एनाथी महितगार हासू वह ये लखवानों प्रहत्न करें तम्हें memorize करवानों प्रहत्न करजाओ तमने जो याद होई तो CNC प्लस गामा डी एव इन्टो NQ प्लस वन हाफ गामा बी N गामा बरोबर छे और आएक वस्तू मैं जी भात करतो तो के या NC, NQ, N गामा अच्छे सू ओल आर्द बीरिंग केपेसिटी फेक्टर्स विचे डिपैंज अपन दे फ्रिक्शनल एंगल आफ दे सूइल बरोबर छे कोने उपर आधारी तसे N, C, N, Q, N, गामा फ्रिक्शनल एंगल याद के 5 उपर आधारी छे याना एक्स्प्रेशन लखू महत्वपूण नथी अने त्यारे हूँ आया येम कहो के प्योरली कोहेजीव सोयल छे लेके C प्रकार ने सोयल छे 5 मिन्स जीरो होई बरोबर छे 0 डिगरी होई त्यारे तमें याद राकिलियों के N, Q अपने ख्याल छे के N, C बरोबर 1 था से अने आगण वदिये तो N, Q बरोबर पन हुका इसके 1 था से अने ज्यारे N, गामा बरोबर 0 था से अने याँ वबात करतो तो N, C बरोबर मारी याँ बूल थाई छे N, C बरोबर 5.7 था से तो ओवियसली तो आई एक्सप्रेशन ने आपने ज्यारे 5 बरोबर 0 होई का तो कोहेजी उस सोईल होई एना सुवरूप मा लखोई तो हाँ विकेन व्राइट देस तो उन आया या या लखवानो प्रेतन करें आया सूप बात थे के बरोबर 1 होई या आनी जेगी 1 लखी दियो N, गामा बरोबर 0 होई आख्या कूट टार्म के उठी जासे केंसल थे जासे अन्य एनसी बरोबर 5.7 लखी दियो तो ultimate bearing capacity when the pure cohesive soil is there and we want to find ultimate bearing capacity expression ने 5.7 टाइम सी प्लस गामा डियेफ आर रिते आपड़े लखी सकता होई अन्य चैरे आपड़े वात करो net ultimate bearing capacity करवी होई तो जी ultimate bearing capacity ये माँची गामा डियेफ बात करी दए एटला आब एक केंसल सही जासे तो net ultimate bearing capacity 5.7 टाइम सी वद से तमने ख्याल हसे आवस्तुनों अन्य जिया रे local आत यारे आपड़े जी वात करी रहया छी जनरल शियर फेलियर नी वात करी रहया छी जनरल शियर फेलियर बरोबर छे अन्य जिया रे local शियर फेलियर एक्जिस्ट करतू होई त्यारे वह यां लख़ए के local शियर फेलियर होई त्यारे जी cohesion तमारे mobilized cohesion वापर हो पड़े अन्य येनी value 2 by 3 के जी cohesion होई येने आपने बेना छेद मां त्रण साथे multiplied करवो पड़े अन्य हूं येम कहो के 10 5m येलके mobilized angle of friction पर लखवो पड़े is equals to 2 third of 5 येनो मतलब सुथाँ से 5m बरोबर 10 inverse of 2 third of 5 5m नी नवी value मड़े तमारे जैरे local shear failure exist करतू होए त्यारे तमारी पासे सपोज के स्वोईल नो angle of shear friction 10 degree आपल होई तो 10 degree तमारे नहीं लेवो पड़े नहीं लेवानू येने आपने 2 third साथे multiplied कर सू पच्छ येनो inverse काट सू 10 inverse अने जी मड़े ये नवी value ने आपने 5m कंसिडर करवानों छे अने यें आपन जी cohesion आप ये local shear failure मां अने ये cohesion नी direct value आपने ultimate bearing capacity मां नई मुकवानी तरजांगी theory थी ultimate bearing capacity find करती वकते परन्तु कई value मुकवानी येने 2 third साथे multiplied करी ने 5 value मुकवानी तो आपने द्यानमा राखवी जोई है हवे महत्व पूण वस्तू काई इसके बहु अगत्याना topic छे येनी आपने चर्चा करवाना छिए बरोबर छे factors affecting ultimate bearing capacity अवे जी हुआ है या लखी तू लखाई factors affecting अल्टिमेट bearing capacity factors affecting ultimate bearing capacity अवे जैने आनी बात हुआ है तेरे गणा बदा factors affect करता है परन्तु हूँ एक महत्वपुण बात करें के effect of footing shape footing ना shape ना कारणे जी ultimate bearing capacity उपर तो हूँ आया वाद करतो तो कि shape factor कई रिते effect करसे यहनी आपने वाद करवानी छे यहले के area footing नो area footing नो shape बरोबर छे इक कई रिते तरजांगी यह जी theory आपी ultimate bearing capacity find करवा माटे यह effect करसे तो हूँ तमने यह ना विसे वाद करवानों छू देखों हूँ आया यह कोष्टक बनावू छू तमे पनी साथे साथे बनावता जाओ shape factor for उन रोमा लखू छू shape factor for अया उंका इसके nc nq n n gamma अने आपने वाद करिये rectangular rectangular नी जहरे वाद करतो होई त्यारे nc ने जो मारे लखू होई तो 1 plus 0.3 b by l लखवानों बरोबर छे अने जहरे rectangular नी जवाद करता nq बरोबर तो 1 थासे अने n gamma बरोबर 1 minus 0.2 b by l थासे हवे विचार करो कि rectangular नी जग्याई square होई तो यहने तमार याद नी राखवा पड़े तमें याद राखे लिए 1 plus 0.3 b by l अने 1 minus 0.2 b by l 1 plus 0.3 b by l एको ना माटे nc माटे अने 1 minus 0.2 b by l एको ना माटे n gamma माटे तो 1 plus 0.3 b by l square माँ सु होई से my dear friend b and l will be equals बने equal होई से तेती होई सु करें सु जोब आउ से obviously 1.3 आउ से यहाँ वन तो वन अज रह से अने यहाँ b and l equal होई से एडले 1 minus 0.2 एडले 0.l यहाँ तमारे आउ मल्टिप्लाइट करवाना आपड़े जी equation जो यू bearing capacity find करवा माटे नू c n c प्लस gamma df n q प्लस one half गामा b so आउ तो one half gamma b n gamma आतू आ कोना माटे आतू मित्रों strip footing माटे आतू कोना माटे आतू strip footing माटे तम्हें महित्गार असो strip footing कोने क्यों है परंतू strip footing नी जगिया है rectangular footing example मा तमने describe करीने दिये त्यारे तमारे equation मा सु करवानू छे के n c नी साथे तमारे आ 1 प्लस 0.3 b by l multiplied करवानो n q नी साथे 1 multiplied करवानो अने n gamma नी साथे 1 minus 0.2 b by l multiplied करवानो n c n q n गामा तो उर्यवाद देवना पुण आ ये नी साथे multiplied करवानू छे square मा तमें आज इनी equations आई पा formula साप्या ये b अने l बने same लए लियो ते थी 1 plus 0.3 एटले 1.3 अने b अने l सेम लियो ते थी 1 minus 0.2 एटले 0.l अने जारे circular footing होई तो आपने n c साथे येले के प्रथम टर्म साथे आपने 1.3 multiplied करवाना बिजा टर्म साथे वन अच्छे अने 30 टर्म साथे अपने 0.6 multiplied करवानू छे मित्रो वन अत्री जार्म मा अपने खबर चे के 1.5 gamma into b into n gamma छे 1.5 तो रिवा देवानू छे साथे 0.6 multiplied करवानू येले 0.6 multiplied करशो येले 30 टर्म circular footing मा सूथा से 0.6 multiplied 1.5 multiplied gamma multiplied b multiplied what n gamma बरोबर चे तो आप प्रकारे अपने जी bearing capacity तरजांगी थियरी आपी तेने अपने सूख करी सकिये अपडेट करी सकिये अलग-अलग प्रकार ना शेप ना footing साथे बरोबर छे तो अवे आपनने आगड़नी भात करवानी छे हवे पच्छी नू महत्व पूर्ण वस्तू छे एक effect करे छे तरजांगी bearing capacity पर कोण तो के type of the failure failure नो प्रकार वरोबर छे type of the failure के जी असर करे छे तो इसर कर से तो इमां कई रितनों परिवर्तन आउसे इमें तमने वात कई रिती अपने अतियारे भणी रही आची के बही क्या-क्या factors bearing capacity उपर असर करे तो अतियारे वह बिजू factor लखू के type of failure आमने लखवानी वात थाई तो इमां हूँ वात करू के general shear failure मां तो कोई प्रश्णद न थी कोई प्रश्णद न थी परन्तु जेरे local shear failure आउसे तेरे में तमने वात करी थी mobilized cohesion and mobilized angle of friction बरोबर आ mobilized cohesion नी वात करी थी mobilized angle of friction नी वात करी थी बरोबर छे कई रिते आपने मेडवता था यी वात करी थी 2 3rd of c नी वात करी थी अने 5m मां आपने वात करी थी के बहुत सरस हातू 2 3rd काईक आवी रिते हातू 5m is equals to 10 inverse of 2 3rd multiplied 10 5 काईक आवी रिते हातू 5m तमारे मेडवो पड़से अने यी 5 तमने विचार आवतो होसे के वुँ 5 सा माटे मेड़बू परंतु एनू कारण एक छे 5 मेडववानू के त्यारे आपड़े nc nq अने n gamma नी value मेडवसू तो आना अलगलग expression छे यी ओ त्यारे ये लगतो नथी येनू कारण कानकी एक्जाम मा पुछाता नथी nc nq अने n gamma नी value मेडवसू त्यारे 5 नी value मुक्वी पड़से अने यी 5 आपड़े आ नहीं मुक्वी सक्के के जी आपेल होई परंतु क्यो मुक्सू क्यो 5 मुक्सू के जी आपड़े at the end mobilized म अमने खबर चे प्रथम टम आपड़े q u find करिये त्यारे c nc आवे चे तो यह आपड़े c a नहीं मुक्ये आ सी नहीं मुक्ये परंतो c क्यों मुक्वानों थासे आ सी एम यी मुक्वानों थासे क्या प्रकाय ना फेलियर मा पॉइंट टू बी नोटेड फेलियर लोकल शियर फेलियर होवू जरूरी छे बरोबर छे अन्य हवे effect of water table water table नी कई रीते असर था यी एक महत्व पूण पॉइंट आपड़े जोवानों थे के water table कई रीते असर कर से बीरिंग केपेसिटी फाइंट करवा माटे एक आपड़े एक त्रीजू महत्वनों फेक्टर थाई जाए के भई effect of water table water table कई रीते असर कर से तो एक बहु आसानी थी मुद आमने समझावी दाओ क्या यहां क्यू यू छे यी क्यू आपड़े ज़रे फाइंट करता होई तर एक गामा इंटू डियेंफ इंटू एनक्यू प्लास वन हाफ गामा इंटू बी इंटू एन गामा वरोबर हवे हवे जयरे हूं यहां बात करू कि वोटर टेबल इफेक्टिव बनतु होई का तो वोटर एक पाणी छे जी ग्राउंड मां छे एनी सु असर थासे बीरिंग क एक पैसीटी उपर इमारे जोवी होए तो यह सेकंड टम मां हूं आर्क्यू मल्टिप्लाइट करीज अने आज इत्री जू टम छे निया हूं आडबल इउ मल्टिप्लाइट करीज अवे इए मल्टिप्लाइट तो करसू परन्तो इनी वेल्यू सुओ से इह हूं यहां तमन बता विदवाओं आर्क्यूनी वेल्यू सू थासे आर्क्यूनी वेल्यू हूं कहंँ पौइंट पाँच इनने काउंस 1देद्टता ही डवाइट बाईटर इने नाट्वश करीए वमांपण पॉइंट पांच इने काउंस एक वत्ता डी डबल्यू बाई बी डी डबल्यू बाई बी हवे तमने प्रश्ण थातों से एच डबल्यू अने डी डबल्यू ने अपने कई रिते समझी सक्किये फिगर द्वारा तो यह है यहां हूं द्वरवानों प्रेत्नकरिस हवे आएक सिगर फुटिंग आपेलू छे में फुटिंग बतावियू छे एमा में एच डबल्यू क्या थी मेजर करवानू छे डी डी डबल्यू सू छे डी डी डबल्यू क्या थी मेजर करवानू छे जोई सकिये के आजी footing ना end उपर थी आपणे dw measure करवानू छे बरोबर तो हवे आपणे अलग-अलग case जोईए सपोज के पेलो case एवो छे के पाणी छे यह यहाँ b यहले के dw बरोबर b dw बरोबर हुले लओ के b b एटले सूचे width of the footing अने dw सूचे तो के footing ना end पर थी b जितली depth पर water table आवे लूचे तो actually यह कई रिते आपणी bearing capacity मा असर करचे सव प्रथम आपने ते जोईए बरोबर तो अवे सर्वात करिए के आपने rw नी भात करिए तो dw बरोबर हुआ या सू मुकीदव मित्रों डीज मुकीदव ने बरोबर dw बरोबर b मुकीदव तो आया हूँ value लखिस dw बरोबर b बरोबर b अने छेदमा पन b तो विचारो तमें के value सू आउसे 0.5 in accounts 2 एले के 1 आउसे बरोबर छे एले effect नहीं करे 1 आउसे चोई एक करता उची value आवी हो तो effect करत अवे आज इस factor छे यहने आपने विचारिये के HW क्या थी major करवानू छे अई थी उपर थी major करवानू छे बरोबर आई थी major करवानू छे वही major क्या सूधी थासे अही हा at the end उपर major थासे बरोबर छे यहले के HW बरोबर हूसू लखिया या डी एफ लखे डी एफ तो आइटलू छेज परंतु HW सू बतावे छे के पाणी ground लेवल थी केटला नीचे छे बरोबर पाणी ground लेवल थी केटलू नीचे छे बरोबर तो ई तमारे क्या सुधी consider करवानू अया at the end of the footing सुधी consider करवानू बरोबर एटले हूँ अया लखाए के RQ बरोबर 0.5 इने कामूस 1 प्लस depth of the footing divided by depth of the footing एटले RQ बरोबर पण 1 आउसे लखाए असर नहीं थाई हवे मित्रों मारा मित्रों विचारों के अवे सुधी विचारवानू थाई तो अवे विचारों के पाणी क्या छे अहिया पोंची ग्यू छे अहिया पोंची ग्यू छे जो अहिया पाणी पोंची ग्यू हो तो अने तमें RQ पेला विचारों RQ विचारों तो RQ बरोबर सु था से हवे आया तमें HW बरोबर सु लख सो पाणी तो आया छे बरोबर तो HW बरोबर सु था से DF था से एले के 0.5 इने काउंस 1 प्लस DF by DF is equals to 1 परंत तुझा फरक पड़ से ने RW मा फरक पड़ से मित्रों अने हवे DW क्या थी मेजर था तो तो के DW आय थी मेजर था तो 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 आयदले 6 महा भी लाकुछ जीरो था है जासे एले 0.5 ाहा उसे तो तमारे 0.5 ने के भाई के 0.5 ने तमारे क्या मुल्टिप्लाइट करवा पड़ से अहीं तमारे वधाराना 0.5 मुल्टिप्लाइट करवा पड़ से के जारे पाणी क्या असे त्व्यारे FOOTING ना यारे ग्राउंड लेवल पर पोंची ग्यू होई तो तमारे यहा बिजा टम्मा पन 0.5 मल्टिप्लाइट करवा पड़ से अब आ 0.5 मल्टिप्लाइट कही रहा यह उपर ती तम्हें सु समझी सको एक वस्तु मित्रों आई थी आपड़े समझी सके के पाणी नू लेवल जेम उपर जातू जासे तेम जी फुटिंग नी का तो सोईल नी जी बीरिंग केपेसिटी आसे इडिक्रीस थती जासे अने एक बिजी वस्तु के पाणी जी फुटिंग थी बीजेटली डेफ्थ पर होई त्यारे यहनी कई असर नथी थाती परन्तु जी बीजेटली डेफ्थ थी आपने जोए ची बीजू अने त्रीजू टं म एमा तो यहनी बीरिंग केपेसिती फक्त थे टं वीचारे जोई तो अरधी घटी जाएचे चेंगा से यहनी आपने चर्चा करवानी थे के एनालिटिकल मेथड आकाई मेथड हती तरजांगी मेथड नी आखी थियरी थै आकाई मेथड नी थियरी थै तरजांगी मेथड नी थियरी थै हवे एनालिटिकल मेथड नी जी चर्चा करता ता आपड़े यहमा प्लास्टिक थियरी हती एमा तरजांगी आयवी थी, पेली आयवी थी मने याच छे प्लास्टिक थियरी मा पेली फेलानियस करीने हैती बिजी तरजांगी आयवी थी, क्ये जे प्रंड टलनू अपग्रेडेशन हतु अने हवे जी आपणे third plastic theory नी चर्चा करवाना ची ये Scampton theory छे 3GG plastic theory आने आपणे चर्चा करवाना ची ये इकई theory असे Scampton इथियरी नू नाम छे Scampton's theory अने Scampton theory विश्टे जहरें चर्चा करतो होई तो Scampton theory कोनी साथे संक्राईली छे saturated clay साथ thu ज़े आपने term by term जो ही एक scamton आपने सु आपने चेया सु न थी आप तू बरो बर चेया पहली एक वस्तू scamton आपने net ultimate bearing capacity आपने चेया scamton आपने सु आपने net ultimate bearing capacity आपने scamton आपने ultimate bearing capacity केसिटी आपे छे आपने एक वीचार आव से कि बीरिंग केपेसिटी केम नथे आप तू नई स्केम्टन थियरी ने जहीं बनाई वी छे बरोबर इस फॉर्मुला मां इस एक्स्प्रेशन मां तम्हें वेल्यू मुक्सो तो आपने नेट अल्टिमेट बीरिंग केपेसिटी ज मढ से अन्या कोना माटे तो के सेचुरेटेड क्लेई अंडर अंड्रेंड कंडिशन सेचुरेटेड क्लेई नी वाद छे कोना माटे सेचुरेटेड क्लेई माटे आपड़े एपलाई करी सकिए मित्रो माँ तो आप पून वस्तू जो जो सेचुरेटेड क्लेई नी वाद छ चुमस के saturation condition मा येस नहीं होए परन्तु पाणी कहा से saturation मा से पोथे saturated condition मा बढ़ अन्य पाणी कदा drain ठे़ा से ये नहीं मतलब सूद से के पानी निकडी जा से तो ये खले फो प्लास्टीशीटी नहीं धरावी से के जो पानी निकडी जासे तो इतले मारे याल वधार सु लखू पड़े मित्रों के अंड्रेंड कंडिशन सु लखू पड़े अंड्रेंड कंडिशन वाइटले के 5 बारो बर 0 डिगरी थाई आएक वस्तों आपड़े ध्यान मा राखवानी छे अन्य जी नेट अल्टिमेट बीयरिंग केपेसिट नी CU into NC अन्य कोहेजन नी छे आपड़े वाद करता होई CU नी वाद करता होई यसू थासे अन्य कंफाइड आपड़े वाद करता हैं अन्य कंफाइड कोंप्रेशन टेस्ट प्रमाणे CU बरोबर अल्टिमेट बीयरिंग केपेसिटी डिवाइड बाइट खबर छे आपने CU बरोबर सू थासे अल्टिमेट बीयरिंग केपेसिटी बरोबर डिवाइड बाइट बाइट उ एटले QNU बरोबर आपड़ी पासे CU हतू अन्ने NC हतू अन्ने नवे सर्थी मों लखवा जाओ CU नी वेल्यू मुकू तो Q बाइट उ इन्टू NC थासे अन्ने हवे महत्व पून वस्तू के आएंसी कोनी उपर आधारीत छे आएंसी कोनी उपर आधारीत छे तो के इडेफ्ट अप्ड़ फूटिंग डिवाइड बाइड ब्रेट ना रेश्यो उपर आएंसी आधारीत छे हवे ज्यारे अपने अलग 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 प्रकानना केस जो ये इकेस मां हूँ लखू स्केम टन्स बीरिंग केपेसिटी फेक्टर स्केम टन्स बीरिंग केपेसिटी फेक्टर एंसी वेल्यू अब ये प्रमाने जा रहे हूँ कव तो सपोज के डिएफ बाइट बी केस वन ने आपने चर्चा करिये जो डिएफ बाइबी बरोबर जिरो आवे छे तो येनों मतलब सूट यो फूटिंग फूटिंग के आँछे ग्राउंड लेवल पर छे तो त्यारे एंसी नी वेल्यू बरोबर छे त्यारे एंसी नी वेल्यू आपड़े 5 लईसू कोना माटे स्ट्रीफ फूटिंग माटे एंसी नी वेल्यू आपड़े 5 लईसू कोना माटे स्ट्रीफ फूटिंग माटे एंसी सर्क्यूलार एंड रेक्टेंग्यूलार माटे आपने छो वेल्यू लेस हूं बरोबर छे आग केस छे इकेस क्यों छे डिफ्ट अप्ड फुटिंग डिवाइड बाइब ब्रेट्थ यहनु रिस्यो जीरो था यहले के फुटिंग ग्राउंड लेवल पर छे अने त्यारे आपने कई है ची यहनी वेल्यू श्ट्रीफ फुटिंग माटे पांच आसे परन्तु स्क्वेर्स सर्क्यूलार रेक्टेंग्यूलर आने एजवल एज राफ्ट माटे पन आपने छो वेल्यू मुक्सू हवे एक बीजी महतों पून बात कहिए के जो डेफ्ट अप्ड 0 औने 2.5 नी वचारे होय तो आपने जी अल्यू पांच नी वेल्यू लेश्टं बरोबर छे ये 5 इन—1.2 dfby v बरोबर छे 5 इनकाउस 1 प्लस पॉइंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट चो साथे 1 प्लस पॉइंट टू डीएफ बाई बी स्क्वेर माटे तमें याद राखो औने रेक्टेंग्यूलर माटे रेक्टेंग्यूलर माटे तमारे आप 2 टम ने मल्टिप्लाइट करीने NC नी वेल्यू मुक्वी पड़ से अने एजवेल आवे आपणे 3000 केस माँ एड़ लास्ट केस पेलो जोये तो DF बाई B बरोबर 0 बीजो केस जोयो आगडी DF बाई B एड 0 औने 2.5 वचारे छे अने 3000 केस जोयो के DF बाई जोवानू छे DF बाई B greater than or equals to 2.5 होय तो strip footing माटे आपड़े NC नी value 7.5 लेशू कोना माटे strip footing माटे अने आपड़े NC नी value 9 लेशू कोना माटे square circular rectangular कातो raft माटे कोना माटे 9 लेशू square माटे circular माटे rectangular माटे अने raft माटे बाई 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 आपड़े 9 लेशू याद राखो आपड़े वोमा पन श्ट्रीप माठे 5 लेता था, 5 छी चोल लेता था, square, circular, rectangular यहना माठे, एज श्ट्रीप माठे ओछी यह से, यह तोमे एज याद राखवा माठे, पर आतो practical value होई, आतो याद राखवा माठे नी वाज छे, पर तरन अलगल केस नी वाज जोई, अवे एक महत वपून वस्तू, इट सुड भी नौटेट देट तरजांगी थेयरी इस लिमिटेट तो शेलो फाउंडेशन, वेरेस स्केम्टन थेयरी डू नोट सफर फ्रों सच लिमिटेशन, आपने खबर चे, तरजांगी थेयरी आपने जैरे श्टडी करी, तियारे फक्त अने फक्त शेलो फ फाउंडेशन माटे उप्योगी यती, अवे जैरे स्केम्टन थेयरी छे, इकोना माटे उप्योगी छे, तो के तरजांगी नोट क्राइटेरिया शेलो फो छेज, परन्तु डीप फाउंडेशन माटे पन, लेके पाईल फाउंडेशन माटे पन, उप्योगी तरजांगी थ छे हवे आपने एनालीटिकल मेथड मां त्रीजो पाट आपने हतो के प्लास्टिक थियरी इमानी आए एक थियरी छे मेयर होफ थियरी आज ही आपने उपर जे थियरी नी चर्चा केरी स्केम्टन थियरी एमसी क्यू एवी रिते आम थी निकडि सके के स्केम्टन थियरी एक थियरी साथे संक्डायल छे तो स्केम्टन थियरी इज अक्टेड विथ प्लास्टिक थियरी बरोबर आएक वस्तो आपने ध्यान मा राखवानी दिये अने एक बीजी वस्तों हुं कव के मेयर होफ थियरी एपन प्लास्टिक थियरी साथे संक्डायली छे तो आपने एक MCQ एज वन मार्क MCQ आईथी पूछी सके बरोबर छे तो आपने चर्चा करिये के मेयर होफ थियरी इज ये कई रिते आपने जी आगड़ थियरी जोई येना करता वदारे हेल्फुल बने मने यह लागे छे के मेयर होफ जी थियरी स्ट छे यी वधारे इफ्यक्टिव छे इस कंपेट्टू आपने जी तरजांगी थियरी जोई बरोबर छे येनु कारण येनु कारण हूँ तमने कवच्छू तो आपने लेट्स डिसकस अबाउट्व थियरी नि डिसकसन करिये तो मेयर होफ थियरी टेक्स इंट अकाउंट depth, shape and inclination factors together in bearing capacity equation तो आप शेफ फेक्टर लिये अकाउंट मा, depth factor लिये अकाउंट मा अने inclination factor आ त्रणे फेक्टर लिये अकाउंट मा बरोबर छे, bearing capacity find करती वक्ते, it can be applied to shallow, deep and foundation to all the shapes and loading conditions except foundation on built-up shapes परोबर छे, जेखो, मेयर होफ थियरी दरेक्ट प्रकाणना shape of the foundation मा अप्लिकेबल बन से, परन्तु built-up shape, एदले के suppose के बेप्रकाणना shape होई, एने भेगू करीने तरी जो shape बनावियो होई, तो त्यारे मेयर होफ थियरी उप्योगी नई बने, तेथी होँ या limitations नी वाद करें, built-up shape नी वाद करूँ छू, built-up shape मा इउप्योगी नई बने, हवे, एक equation छे, आपणे qu लगता था, cnc प्लस गामा df, nq प्लस वन हाफ, गामा, बरोबर छे, गामा b, n गामा into गामा b, बरोबर आ equation आपणे लगता था, यह माने खबर छे, के q नी आगड़ जो strip footing नहीं होई, तो as a relevant footing माटे हूँ अलग-अलग constant multiplied करी, इस माने खबर छे, बरोबर यहनों general equation अथो 1 प्लस 0.3 b by l, and for the last term माटे 1 minus 0.2 into b by l, and center माजी term से ना माटे nq बरोबर 1, परन्तु हबे मेरोफ मां यह करवानी जरूद नहीं पड़े, यहनी जग्या यह तमे, s c multiplied कर्षो, d c multiplied कर्षो, अने ic multiplied कर्षो, c for the c e represent करे छे, second term माटे मल्टीप्लाइट कर्षो, s q multiplied कर्षो, d q multiplied कर्षो, i q multiplied कर्षो, third term माटे मल्टीप्लाइट कर्षो, s gamma multiplied कर्षो, d gamma multiplied कर्षो, i gamma multiplied कर्षो, बरोबर छे अंतों आ गरेक्शन फेक्टर आपने जोई सकीए आवी रिते आने विचारवानू रिये मेयरोफ काई अगरू नती कदाच गेट एक्जामिनेशन थेग्यों आई एक्जामिनेशन थेग्यों कोई पने एक्जामिनेशन थेग्यों तो यहां फक्त तरजांगी साथे आने डिफ्रेंशियेट करू होई तो फक्त एक रिते डिफ्रेंशियेट करी सकाई यी वस्तू छे आमा त्रान अलग अलग करेक्षन ऐक्टार छे बस एज वस्तू बरोबर इधन कंआ एक वस्तो आपड़े त्यानमा राखवावानी छे हवे आपड़े एक 2G मेथड वीचारी is-CODE मेथड दिखो आज इत्यारे आपड़े पूरू थाई जावे आपणे कोडल प्रोवीजन उपर जाये ची तमने खबर छे एनालेटिकल पच्छे एक बीजी मेथड हती कोडल प्रोवीजन बरोबर छे कोडल प्रोवीजन हतु बरोबर छे इकोडल प्रोवीजन ने आपणे जरे वाद करिये एमा आपणे प्यल्ली मे लईए आईएस कोड मेथड बरोबर छे तो आओ येस कोड मेथड मा आपणे सु करवानु तो आईएस कोड एक्वेशनि परन्तु एडिसनल वटर टेबल क्रेक्षण एणे एपलाई करियो छे फेक्टर इन थर्ड टम बरोबर छे एडिशनल वोटर टेबल करेक्षन फेक्टर इन थर्ड टम एज फोलोज एक 30 टम मा बरोबर छे एदला हुआ आया जो मेजर ओफ एक्विशन प्रमाणे अल्टिमेट बियरिंग केपेसिटी फाइड करू प्लस हुआ या करू q-dase q-dase into nq अवे तमने q-dase था तो वह से प्रश्ण के पई q-dase 6 बरोबर छे तो पहला मने हैं कियो के यह q-dase नहीं चागी है आपने सू लगता था गामा इंटू df आउ लगता था के नहीं लगता था बरोबर तो अवे जहरे q-dase हाई वो यहनो मतल सू था से गामा डेस into dm गामा डेस ने बीजीरी ते लखू होई तो गामा सेचुरेटेट का तो गामा बल माइनस गामा डबल्यू लखा से के नहीं लखाए लखा से बरोबर छे आएक वस्तों आपने ध्यानमा राखवा नीदिये वनहांफ गामा इंटू बी इंटू गाम गामा इंटू आई गामा अने यहां एक वोटर टेबल करेक्शन फेक्टर डबल्यू एपलाई करवानों रह से वरोबर आएक वस्तों आपने ध्यानमा राखवानी चे वोटर टेबल करेक्शन एड़ एंड थर्ड टम मा आपने एपलाई करवानों रह से वरोबर छे हवे एक बीजी वो तमने बात करो बीजी बात करो के चेंज सेकंड टम्मा सू थी होजे सपोज के सेचुरेटेड होई तो आपड़े नियासू सेचुरेटेड नी जागे इस एक्टिव माटे आपड़े करिये तो के गामा डबल्यू बात करी ना किये बरोबर चे तो जी लाइये ची आईयेस कोड मेथड प्रमाणे यी 5.14 लेवानू छे तमने यादसे तरजांगी मां आपने 5.7 लेता ता तरजांगी मां आपने 5.7 लेता ता आईयेस कोडल मेथड प्रमाणे सीनी वेल्यू 5.14 लेवानी छे अथ्वा तम्हें येम पन कही सको मेजर होफ इक्वेशन प्रमाणे आजी सीनी वेल्यू तमारे 5.14 लेवानी छे बरोबर चे कारण के आयेस कोड मेथड यी मेजर अक्षेंसन चे और कातो अप ग्रेडेशन छे एटले सीनी वेल्यू मेजर आई एस कोड मा यू शूड टेक 5.14 परंतु जारे तरजांगी नी आपने वाद करता था निया आपने जी वेल्यू लिवानी छे सी नी 5.7 आपने वेल्यू लिवानी छे बरोबर छे अवे नेक्ष लेक्चर मा आपने बीरिंग केपेसिटी फाइंड करसू प्लेट लोट टेस्ट प्रमाणे स्टांडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट प्रमाणे स्टेटिक कोन पेनिट्रेशन टेस्ट प्रमाणे त्यारे थार्ड लेक्चर मा आपने आ त्रणे त्रण त्रण टेस्ट प्रमाणे जी महत्वपूण वाद छे बीरिंग केपेसिटी फाइ कर मों हाँटे तो अत्यारे आ अक्रां लेक्चर मां अपने से नी डिसक्शिन करी अनलीटीकल मै Hakmanisod अने IS Codal Deviant provision प्रमाणे अपने bearing capacity find करता शिख्या और ने next lecture मां field method प्रमाणे bearing capacity find करसू field method में तमने रभाव ही के plate load test प्रमाणे bearing capacity find कर्सू standard penetration test प्रमाणे bearing capacity find कर्सू static कौन पेनेटरेशन टेस्ट प्रमाणे बियरिंग केपेसिटी फाइंड करवाना छिए बरवबर से तो नेक्ष्ट लेक्चर मां मढ़िए जय हें जय भारत